SL vs AFG first T twenty match, Sri Lanka versus Afghanistan first T twenty match जो कि खेले जाने वाला है। गाइज एक नई टी ट्वेंटी सीरीज स्टार्ट हो रही है और अपन इस वीडियो में गाइज डिटेल में बात करेंगे इस मैच के बारे में। अपन देखेंगे क्या प्लेइंग 11 गाइज श्रीलंका की फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में होने वाली है, क्या प्लेइंग 11 गाइज अफगानिस्तान की होने वाली है, कौन से वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, किस तरीके का पिच रिपोर्ट होने वाला है, कौन-कौन से ऐसे बॉलर्स हैं जो आपको इस वाले मैच में लेके चलने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज गाइज, ये वाला जो वेन्यू है ना वो अपने आप में खास है क्योंकि यहाँ पर अभी काफी टाइम पहले मैचेस हुए थे, मतलब आप कह सकते हैं काफी टाइम बाद यहाँ पर कोई मैच होने जा रहा है। तो आपको जो बॉलर्स का सिलेक्शन करना है उसमें कंफ्यूजन चल रहा होगा कि भाई स्पिनर्स को ज़्यादा रखे या फिर फास्ट बॉलर्स को। तो गाइज मैं आपको इस वीडियो में उसके बारे में भी बताने वाला हूँ। तो गाइज वीडियो मेरा हमेशा की तरह बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। बस मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल पर पहले भी आ चुके हैं या फिर आप पहली बार आए हैं, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे गाइज बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गाइज वीडियो सभी बनाते हैं बट क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए तो बिल्कुल आप सही चैनल पर आए। अब गाइज श्रीलंका और अफगानिस्तान के इस मैच में अपन देखेंगे ऐसे कौन से प्लेयर है जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे, खास तौर से ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से। साथ में स्मॉल लीग के लिए कौन से प्लेयर बढ़िया होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जब श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच टी ट्वेंटी मैचेस होते हैं तब ऐसे कौन-कौन से प्लेयर है जो परफॉर्मेंस देते हैं। तो गाइज अगर आप पूरा वीडियो लास्ट तक देख लोगे ना तो ये सीरीज आपकी बहुत अच्छी जाने वाली है, आप अच्छा विन करके दोगे, क्योंकि कोई भी सीरीज का गाइज जब पहला मैच होता है ना तो वो अपने आप में जैकपॉट होता है। और हमेशा गाइज मेरा आप पुराना रिकॉर्ड देख लीजिए, पहला मैच मेरा हमेशा वन साइडेड अच्छा जाता है, इसलिए पूरा वीडियो लास्ट तक देखना, आपको हर चीज समझ में आ जाएगी, किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है, कौन सी फाइनल टीम होने वाली है, हर चीज मैं आपको बता दूंगा। और दो प्लेयर गाइज ऐसे हैं जो शायद आपने अभी तक अपनी टीम में नहीं ले रखे, बट वो आज के मैच में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, तो उसके बारे में भी अपन यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो SL vs AFG first T twenty match guys खेला जाएगा डंबुला इंटरनेशनल स्टेडियम डंबुला में। और यहाँ का गाइस पिच कैसा होने वाला है, तो गाइस यहाँ पर काफी टाइम पहले एक मैच हुआ था, उसके बेस पर गाइस मैं आपको कुछ रिकॉर्ड्स बताऊंगा। और साथ में यहाँ पे कुछ डोमेस्टिक मैचेस भी हुए थे, उसके बेस पर भी गाइस मैं आपके लिए डेटा लेकर आया हूं, जिससे आपको एक टीम बनाने में हेल्प मिल सके।
गाइस आपको टी ट्वेंटी स्टैट्स यहाँ पे जीरो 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 दिख रहे होंगे, बट डोमेस्टिक मैचेस गाइस यहाँ पे हुए थे, उसके बेस पर मैं आपको कह सकता हूँ कि यहाँ पे जो एवरेज स्कोर होता है ना वो 160 से 165 होता है। तो मतलब आपको एक अच्छा बैटिंग पिच देखने को मिलेगा। और यहाँ पर गाइस आसपास है ना समुंदर बहुत है, तो उस वजह से पिच पे थोड़ी सी नमी रह सकती है, बट बैटिंग पिच आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पर अगर मैं पेसर्स वर्सेस स्पिनर्स की बात करूं कि यहाँ पे विकेट्स किसको ज्यादा मिलते हैं, तो इस वाले पिच पर टोटल अभी तक 46 विकेट्स गिरे, जिसमें से फास्ट बॉलर्स को मिले 16 विकेट और स्पिनर्स को मिले 30 विकेट। तो गाइज ये क्लियरली इंडिकेशन दे रहा है कि इस वाले पिच पर स्पिनर्स बहुत ज्यादा इफेक्टिव रहते हैं, आपको स्पिनर्स को रखना पड़ेगा। तो आज के मैच में गाइज ऐसे कौन से क्वालिटी स्पिनर्स है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे और साथ में ऐसे कौन से फास्ट बॉलर्स है जिसको रखना है वो भी बात करेंगे। बट गाइज एक काम जरूर कर लेना, अगर आपको फाइनल टीम चाहिए, फाइनल अपडेट चाहिए, चाहे ये वाला मैच हो या कोई से भी मैच हो, अगर आपको फ्री में टीम चाहिए तो मेरा टेलीग्राम चैनल है श्योर Expert Support, उसको जरूर ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के गाइड डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में आपको लिंक दिखेगा, नीले कलर का ब्लिंक करता हुआ श्योर Expert Support के नाम से, बस क्लिक करना है और आप ज्वाइन कर लेना। तो टेलीग्राम गाइस जरूर ज्वाइन कर लेना, link in comment and description. अब गाइस दोनों टीमों की अपन प्लेइंग 11 देखते हैं कि क्या प्लेइंग 11 इस फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में श्रीलंका और अफगानिस्तान की रहेगी। अब इनमें गाइस कई प्लेयर ऐसे हैं जो शायद अभी तक लोगों के दिमाग में यह है कि वो खेलेंगे नहीं, तो उसका सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत लो है, बट वो आज के मैच में काफी इंपैक्टफुल होंगे और उनका रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। तो कौन से प्लेयर है उस पर बात करेंगे और इनमें से ऐसे कौन से बॉलर है जो आपको डेथ में बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे, मतलब 15 से 20 ओवर्स में, और ऐसे कौन से बॉलर है जो काफी इंपैक्टफुल रहेंगे और साथ में बैट्समैन पे भी अपन फोकस करेंगे। तो एक एक चीज गाइज आपको डिटेल में बताऊंगा, बट अभी भी आपने अगर इस वीडियो पे लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर देना, भाई को अच्छा लगेगा। और अगर आप आज के मैच में बिल्कुल फ्री में खेलकर विन करना चाहते हो तो वो भी मैं गाइज तरीका बताऊंगा, बस आप लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहना। तो श्रीलंका की अगर मैं प्लेइंग 11 की बात करूं तो इनके ओडीआई के हीरो पथुम निसांका जो ओडीआई में अभी काफी अच्छा करके आ रहे हैं वो आपको ओपन करते हुए दिखेंगे कुशल मेंडिस के साथ। इसके बाद कुशल परेरा आएंगे, फिर सदीरा समाविकर्मा, फिर चरित असलांका, एंजेलो मैथ्यूज, दसुन शनाका, हसरंगा, तीक्षणा। अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, या तो पथिराना खेलते हुए दिखेंगे या फिर नुवान तुषारा। मुझे हाई प्रोबेबिलिटी लग रहा है नुवान तुषारा आज के मैच में खेलेंगे और एक बहुत अच्छे प्लेयर साबित हो सकते हैं। क्यों होंगे मैं अभी आपको रिकॉर्ड दिखाऊंगा इसका। और इसके अलावा दिलशान मधुशंका।
अफगानिस्तान की तरफ से मैं बात करूं तो गुरबाज के साथ आएंगे इब्राहिम जदरान जो ओपन करेंगे, इसके बाद जजाई आएंगे, गुलाबुद्दीन नैब, ओमर जाई आएंगे, इसके बाद नबी, नजबुल्ला जदरान, करीम जन्नत, नूर अहमद या फिर क्वाइस अहमद। मुझे क्वाइस अहमद के चांसेस आज के मैच पे ज्यादा लग रहे हैं। इसके बाद नवीन उल हक या फिर फरीद फैजल हक फारूकी या फिर फरीद मलिक। इसमें से आपको बता दूं फरीद मलिक के खेलने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई। अब देखिए गाइस, ये तो हो गई बात 22 प्लेयर्स की। अब इसमें से कौन से ऐसे बेस्ट 11 है और कई प्लेयर इनमें ऐसे हैं जो बेंच पे बैठे हुए हैं, वो भी शायद आज का मैच खेले। तो हर प्लेयर का गाइस अपन रिकॉर्ड वाइज एनालाइज करेंगे, क्योंकि देखिए team आप इजीली बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आजकल सेलेक्टेड परसेंटेज पे क्लिक करो, जिन जिनका हाई सेलेक्टेड परसेंटेज है उसको लेके team बना लो। बट ऐसे करके गाइज आप 10 में से 2 बार 3 बार जीत सकते हो। बट अगर आपको 6 बार 7 बार विनिंग करनी है, कंसिस्टेंसी से विनिंग करनी है, तो आपको प्लेयर्स का रिकॉर्ड जानना जरूरी है। आपको ये देखना जरूरी है कौन सा प्लेयर कौन से पिच पर कैसा करता है और जिस वेन्यू पे ये मैच हो रहा है यहाँ पर इनका रिकॉर्ड कैसा है। इसलिए गाइज आपको एक एक चीज बताऊंगा, ध्यान से वीडियो के साथ बने रहना। अब guys SL vs AFG first T twenty match में सबसे पहले देखते हैं विकेट कीपर सेक्शन में कौन सा प्लेयर बढ़िया है। श्रीलंका की तरफ से देखिए दो नाम है, कुशल मेंडिस है और आपको बता दूं सदीरा समाविकर्मा है। बट सदीरा के गाइज आज के मैच में खेलने की प्रोबेबिलिटी कम है। रीजन, एक तो इसका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, ये ओडीआई का प्लेयर है, टी ट्वेंटी में अच्छा नहीं करता। टी ट्वेंटी में इसने 11 मैचों में केवल 12 की एवरेज से रन बनाए, तो इससे ही आप आइडिया लगा सकते हो कि इसकी प्लेइंग 11 में जगह मुश्किल होगी। बट कुशल मेंडिस आपको लगभग खेलता हुआ दिखेगा, ओपन करने वाला है। लास्ट तीन टी ट्वेंटी में 33, 4, 17 और अफगानिस्तान के अगेंस्ट 3 मैच इसने खेले, 63 रन बनाए। अफगानिस्तान की तरफ से गुरबाज आएंगे जो कि ओपन करने वाला है और ये प्लेयर श्रीलंका के अगेंस्ट बहुत अच्छा करता है। अभी तक इसने श्रीलंका के अगेंस्ट 3 मैच खेले और एक सौ बावन रन बनाए, तो आप मान के चलिए हर मैच में हाफ सेंचुरी है और लास्ट 3 मैचों में 14, 23, 20। तो यहां पर गाइस जो मोस्टली लोगों के पिक होंगे ना, उनमें दो प्लेयर ऐसे हैं जो मोस्टली लोग लेके आने वाले हैं। गुरबाज को मेरे हिसाब से डेफिनेटली आप अपनी team में रख लेना, क्योंकि श्रीलंका के अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। और यहां पर गाइस मेंडिस भी मेरे हिसाब से एक बढ़िया चॉइस होने वाला है। तो दोनों गाइस सबसे बड़ी बात है ओपन करेंगे तो बैटिंग भी कंफर्म है, आएगी आएगी, और दूसरा एक अटैकिंग बैटिंग करते हैं, तो मेरे हिसाब से दोनों बेस्ट है। सदीरा के chance कम है खेलने के, अगर खेलता भी है तो भी मैं आपको बोलूंगा मत रखना, क्योंकि एवरेज टी ट्वेंटी का उतना अच्छा है नहीं इसका, ठीक है। तो यहाँ पे दो प्लेयर बढ़िया है, कुशल मेंडिस और गुरबाज, दोनों के साथ जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पे गाइस मैं बात करूं श्रीलंका की बैटिंग सेक्शन की। अब बैटिंग सेक्शन में देखिए आजकल ऑप्शन होता है कि आप एक बैट्समैन लेकर भी चल सकते हैं, बट मिनिमम एक बैट्समैन तो आपको रखना ही है, फिर ज्यादा आप चाहे जितने रख सकते हो। तो यहाँ पर क्या कोई ऐसा बैट्समैन है जो अपन रखे या चाहे तो एक के साथ ही जाए। तो निशांका की बात करूं भाई, ओपन करने वाला है, बहुत अच्छा करके आया अभी रिसेंटली ओडीआई सीरीज में। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा तीन मैच अड़तालीस रन। तो भाई ये टी ट्वेंटी का जब मैचेस हुए थे ना अफगानिस्तान के साथ, उसका रिकॉर्ड है, इसमें ओडीआई इंक्लूड नहीं है। बट इस प्लेयर की रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, आप डेफिनेटली रखना, लेफ्ट हैंडेड बैटर है और लास्ट तीन मैचों में उनतालीस एक दो। असलांका की बात करें, नंबर पांच पे खेलेगा, अभी रिसेंटली 69 रन बना के आ रहा है, बहुत ही अच्छा कर रहा है। और दसुन शनाका की बात करें, ये प्लेयर को आप चाहो ड्रॉप करके चल सकते हो, क्योंकि आप देखिए लास्ट दो टी ट्वेंटी में नौ रन और छब्बीस रन और अफगानिस्तान के अगेंस्ट दो मैच दस रन। तो ये प्लेयर ऐसा है जो आपको मुश्किल ही बॉलिंग कराता हुआ दिखेगा। मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि कौन सा बॉलर कितने ओवर डालेगा, क्या शनाका के chance है बॉलिंग डालने के, वो अपन देखेंगे। और कुशल परेरा नंबर तीन पे खेलने वाला है, सत्ताईस का एवरेज है टी ट्वेंटी में, एक बढ़िया प्लेयर है, एक अच्छा रिकॉर्ड यहाँ पे है। तो यहाँ पर गाइस देखिए अभी अगर आप देखोगे ना तो सीधा सीधा एक ही बेस्ट चॉइस निकल के आ रही है, वो है निशांका की। दूसरा अगर आप रखना चाहते हो तो आप किसको रख सकते हो, यहाँ पर आप कुशल परेरा या असलांका में से कोई एक लेके आ सकते हो। अब अगर श्रीलंका आज के मैच में पहले बैट करेगा तो मैं आपको बोलूंगा असलांका के साथ जाना, अगर सेकंड बैट करेगा तो फिर मैं बोलूंगा आप कुशल परेरा के साथ जा सकते हो। तो रीजन मैंने आपको दे दिया है कब कौन से प्लेयर को कैसे रखना है, नोटेट कर लिया करो ताकि आपके पास हर चीज लिखी हुई हो तो आप एक बेस्ट टीम क्रिएट कर पाओगे। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं अफगानिस्तान की बैटिंग सेक्शन की कि एएफजी की तरफ से अपन बैटिंग सेक्शन में कौन सा प्लेयर बढ़िया है। यहाँ पे पहला नाम है इब्राहिम जदरान, बहुत ही अच्छा प्लेयर है, ओपन करने वाला है, तीन मैच 77 रन है श्रीलंका के अगेंस्ट। अप्रोक्स आप मान के चलिए 20 रन ये हर मैच में लगभग श्रीलंका के अगेंस्ट बनाता है। लास्ट तीन मैचों में आठ, पच्चीस, तेईस, सत्ताईस का एवरेज इसका ओवरऑल है टी ट्वेंटी का। एच जजाई की बात करें, नंबर तीन पर खेलने वाला है, ये गाइज chance थोड़े कम है इस प्लेयर के खेलने के, अगर खेलता है तो डेफिनेटली बढ़िया पिक होने वाला है। लास्ट दो टी ट्वेंटी में छत्तीस छत्तीस बना के आ रहा है, बट chance थोड़े कम है इसके खेलने के। और नजबुल्ला जदरान की बात करें, श्रीलंका के अगेंस्ट इसका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, चार मैच केवल 49 रन, बट लास्ट तीन टी ट्वेंटी के अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे तो कहीं ना कहीं फॉर्म अच्छी है, तेईस अट्ठाईस बारह। तो यहाँ पर गाइस अगर आप देखोगे ना, मेरे हिसाब से आज के मैच में ऑलराउंडर्स बहुत अच्छे पिक है और बहुत सारे हैं, तो आपके पास वहां से ज्यादा पिक करना है, यहां से चाहे कम लेके आ जाना। तो मेरे हिसाब से दो बैट्समैन यहाँ पे इनफ रहेंगे, वहां से निशांका, यहाँ से इब्राहिम जदरान, जो आज के मैच में बढ़िया है। अगर कोई और रखना होगा, मैं अभी आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा तब आपको बता दूंगा कि आप इसको भी रख सकते हो। बट गाइज अभी भी आपने वीडियो पे लाइक नहीं किया है ना तो कर देना। इस वीडियो पे गाइज लाइक का टारगेट है तीन हजार लाइक्स, जरूर आप पूरे करना, भाई को अच्छा लगेगा।
यहाँ पे गाइज मैं बात करूं श्रीलंका के ऑलराउंडर्स की, अब हसरंगा और गाइज इस वाले पिच में मैंने आपको बता ही दिया स्पिनर्स को मदद है, तो हसरंगा तो आपके लिए मस्ट पिक रहेगा। पूरे चार ओवर बॉलिंग कराएगा और अच्छा खासा रिकॉर्ड है इसका। अफगानिस्तान के अगेंस्ट तीन मैच चार विकेट है और अभी रिसेंटली लास्ट तीन टी ट्वेंटी में फॉर्म भी अच्छी है, अप्रॉक्स सात विकेट है और पिच के अकॉर्डिंग भी हसरंगा बढ़िया चॉइस है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि क्या इसको कप्तान और वाइस कप्तान बनाए आज के मैच में, उस पर अपन आगे बात करेंगे। इसके अलावा एंजेलो मैथ्यूज की बात करूं गाइस, ये भी अगर आप रिसेंटली फॉर्म देखोगे टी ट्वेंटी की तो बहुत अच्छी है। इसका एक्सपीरियंस आप देखिए, पैंसठ मैचेस खेल चुका है ये टी ट्वेंटी का। अगर इस सीरीज में कोई सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर है ना तो वो मैथ्यूज है और आपको मुझे लग रहा है कम से कम दो तीन ओवर बॉलिंग भी करा के दे देगा और बैटिंग भी करेगा। तो यहाँ पे दो विकेट, छियासठ रन, छियालीस रन। तो यहाँ पर गाइस आज के मैच में आप दोनों को रख लेना, हसरंगा को भी रख लेना और मैथ्यूज को भी रख लेना। इसलिए गाइस मैंने आपको बोला था कि बैटिंग सेक्शन से चाहे आप प्लेयर कम पिक करना, ऑलराउंडर से ज्यादा रखना। और टेलीग्राम को गाइस आप जरूर ज्वाइन कर लेना। मैं बार बार टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए इसलिए बोलता हूं ताकि आप मेरे साथ कनेक्ट रहे और जो मैं अपडेट दूं, फाइनल टीम दूं, वो सब आपको भी मिले। अगर आप मेरे टेलीग्राम पे जाओगे, आप लास्ट चार पांच मैचेस की मेरी परफॉर्मेंस देखना, आप खुद बोलोगे लगभग सभी मैचेस में अपन ने वन साइडेड विन किया है। और गाइस कोई पेड टीम नहीं देता, बिल्कुल फ्री में आपको शेयर करता हूँ, आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, जरूर यूज करें। एक्सपर्ट द्वारा, मतलब मेरे खुद के द्वारा बनाई हुई टीम होती है, तो आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में कमेंट पे लिंक है, बस क्लिक करना है और आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब देखिए अफगानिस्तान का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ना अगर इस वाले सीरीज में, वो है ऑलराउंडर सेक्शन, क्योंकि इनके जितने ऑलराउंडर है ना वो बैटिंग अच्छी करते हैं, साथ में बॉलिंग भी अच्छी करेंगे। नबी की बात करें, एक बढ़िया पिक होने वाला है, बहुत ही अटैकिंग खेलता है और चार मैच चार विकेट भी ले जा चुका है श्रीलंका के अगेंस्ट, और इस पिच के अकॉर्डिंग भी मुझे बेटर लग रहा है, तो नबी को आप डेफिनेटली रखना। गुलबदीन नैब जो कि फास्ट बॉलर है, अभी India के अगेंस्ट जब सीरीज हुई थी वहां पर एक मैच में इसने काफी अच्छा किया था, आप लोगों को याद होगा, तो एक इंटरेस्टिंग पिक है। ओमरजाई का तो गाइस आपको बता दूं मोस्टली लोगों को ये प्लेयर कप्तान भी बनाएंगे मोस्टली लोग, क्योंकि ये उभरता हुआ सितारा एक तरीके से आप कह सकते हैं अफगानिस्तान का। और लास्ट तीन मैचों में उनतीस रन एक विकेट, सोलह रन दो विकेट है। और करीम जन्नत की बात करें, इसका रिकॉर्ड श्रीलंका के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है, दो मैच खेले इसने श्रीलंका के अगेंस्ट, अभी तक एक भी विकेट इसको नहीं मिला। तो यहां पर गाइज आप तीन प्लेयर पिक कर सकते हो अगर आप करना चाहो तो। कौन कौन है मैं बता देता हूं। एक तो नबी बढ़िया पिक है, ओमरजाई बढ़िया पिक है, इसको तो आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रखना, एक बढ़िया पिक है। और साथ में नैब भी मेरे हिसाब से एक बढ़िया पिक होगा, क्योंकि ये भी आपको एक अच्छी खासी बॉलिंग कराता हुआ दिखेगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि अफगानिस्तान के पास बॉलर्स की चॉइस बहुत ज़्यादा है, अगर इसके पास बॉलिंग का स्कोप होगा तो अपन रखेंगे, अदरवाइज नहीं रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो बॉलर तो डेफिनेटली नबी और ओमरजाई, जो आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने वाले हैं।
यहाँ पे गाइस बात करें बॉलिंग सेक्शन की श्रीलंका की तरफ से। अब देखिए पथिराना के साथ नुवान तुषारा भी एक अच्छा बॉलर है। अभी मैं उसका रिकॉर्ड आपको आगे दिखाऊंगा, वो खेल सकता है, एक बढ़िया पिक है उसका। अगर आप सेलेक्टेड परसेंटेज देखोगे तो छः सात परसेंट ही है, बट वो शायद फर्स्ट टी ट्वेंटी के बाद बढ़ने वाला है, तो आप उस पर नजर रखना। यहाँ पे तीक्षणा है, बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रहा है, लास्ट तीन मैचों में अब तक छह विकेट ले जा चुका है, तो करंट फॉर्म बहुत अच्छी है। और दिलशान मधुशंका ये भी गाइज आपको पावर प्ले में एक अच्छी खासी बॉलिंग कराता हुआ दिख सकता है और एक इंटरेस्टिंग पिक ये भी यहाँ पे होने वाला है। पथिराना की बात करूं तो उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, chance भी मुझे कम लग रहा है पथिराना के खेलने के, तुवान तुषारा के चांसेस थोड़े से ज्यादा है। अफगानिस्तान की बॉलर्स में देखिए नवीन उल हक है, बढ़िया फास्ट बॉलर है। करंट फॉर्म पे गाइज मैं थोड़ा फोकस ज्यादा रखता हूँ कि प्लेयर्स की अभी की फॉर्म कैसी है, तो अगर आप लास्ट तीन चार मैचों की फॉर्म देखोगे तो कहीं ना कहीं बहुत बेटर लग रही है। लास्ट तीन मैचों में अब तक पांच विकेट है और आप देखिए श्रीलंका के अगेंस्ट दो मैच तीन विकेट है। नूर अहमद या क्वाइस अहमद में से कोई एक यहाँ पे खेलने वाला है और फैजल हक फारूकी की रिसेंट करंटली फॉर्म उतनी ज्यादा बेटर नहीं है, तो यहाँ पर आपके लिए बढ़िया चॉइस है नवीन उल हक, जो आप जरूर से अपनी team में लेके आ सकते हो। गए देखिएगा श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच मैचेस होते हैं ना, तब कुछ प्लेयर्स होते हैं जो कुछ स्ट्रगल करते हैं कुछ बॉलर्स के अगेंस्ट में। अब जैसे अब आप कुशल मेंडिस को ड्रॉप करने की सोच रहे हो तो उसके पीछे कोई रीजन या लॉजिक होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कुशल मेंडिस का रिकॉर्ड उल हक, फैजल हक फारूकी, नबी सबके अगेंस्ट में एक एक बार आउट है, तो वो उतना ज्यादा मैटर नहीं करता। यहाँ पर आप देखिए सब एक एक बार ही आउट हो रहे हैं। हाँ, थोड़ा सा शनाका का आप देख सकते हैं नवीन उल हक के अगेंस्ट में दो बार आउट है, तो दसुन शनाका तो मैं वैसे भी आपको नहीं बोल रहा रखने के लिए, ड्रॉप करके चल सकते हो। गुरबाज का आप देखिए मैथ्यूज के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है, तो थोड़ा सा गुरबाज को इस बेस पे ड्रॉप कर सकते हो। और एंजेलो मैथ्यूज को आप डेफिनेटली team में लेके आना, क्योंकि गुरबाज के अगेंस्ट में आप रिकॉर्ड यहाँ पे देख सकते हो। और तीक्षणा यहाँ पे नजबुल्ला जदरान को दो बार आउट कर चुका है। अब श्रीलंका की तरफ से देखिए कुछ प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं जो शायद आज का मैच खेले, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है धनंजय डी सिल्वा। इसके हाई चांसेस है आज के मैच में खेलने के, अगर खेलता है तो आप team में जरूर रखना। किसकी जगह खेलेगा? सदीरा की जगह। सदीरा मैंने आपको पहले ही बोला था कि वो उतना अच्छा प्लेयर नहीं है टी ट्वेंटी का, तो team धनंजय डी सिल्वा के साथ जाएगी क्योंकि जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है, तो डी सिल्वा आपके लिए बढ़िया पिक होने वाला है। और इसके अलावा यहाँ पे नुवान तुषारा है, अभी इसने एक ही मैच खेला था अफगानिस्तान के अगेंस्ट और चार विकेट निकाले थे, तो इस प्लेयर पे गाइज मैं आपको हाईलाइट करना चाहूंगा, स्टार मार्क कर रहा हूं। नुवान तुषारा आज के मैच का इंटरेस्टिंग पिक है, आप डेफिनेटली रखना। भाई जो प्लेयर बताऊं ना आप जरूर बदल लिया करो और एक अच्छे पिक हो सकता है। तो नुवान तुषारा अगर खेलता है और दूसरा धनंजय डी सिल्वा खेलता है, रख लेना, बढ़िया पिक है, आपको पॉइंट स्कोर करा के ये देने वाले।
अफगानिस्तान की तरफ से देखिए फरीद मलिक है, खेलता है तो उसका रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है श्रीलंका के अगेंस्ट, दो मैच खेले अभी तक इसको विकेट्स नहीं मिले। क्वाइस अहमद गाइज आपको डेफिनेटली खेलता हुआ दिखेगा, एक अच्छा स्पिनर है और अच्छी लास्ट दो मैच गए हैं इसके। अब देखिए लास्ट दो मैचों में पांच विकेट है इसके नाम। तो क्वाइस अहमद यहाँ पे आपके लिए इंटरेस्टिंग पिक रहेगा अफगानिस्तान साइड से, और वहां से नुवान तुषारा अभी कम लोगों ने ले रखा है, आप मेरा वीडियो देख रहे हो शायद आप ले लोगे और एक अच्छी रैंक भी आ सकती है, इसकी आई chance है। तो क्वाइस अहमद और नुवान तुषारा फोकस कर लेना। और यहाँ पे है अशरफ और वफादार मोहम्मद। अब गई सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि क्या सबको बॉलिंग मिल जाएगी आज के मैच में, क्योंकि दोनों टीमों के पास बॉलर्स है ना भर भर के दिख रहे हैं अपन को, अब देखो और कौन से ऐसे बॉलर है जो पंद्रह से बीस ओवर्स में बॉलिंग करेंगे। तो श्रीलंका की तरफ से अगर आप देखोगे तो मधुशंका है, तिक्षाना है, हसरंगा, ये मुझे ऐसा लग रहा है बारह ओवर कंप्लीट करा देंगे, इस तीनों को चार चार ओवर्स मिल जाएंगे। अब कितने बचे, आठ ओवर्स, ठीक है। अब उसमें कौन कौन है, पथिराना मुझे नहीं लगता खेलेगा, एक तो नुवान तुषारा आपको खेलता हुआ दिखेगा तो वो chance है, इसको भी मुझे लग रहा है चार ओवर मिलेंगे। तो यहाँ पर शनाका मुझे नहीं लगता बॉलिंग कराएगा, असलांका मुझे नहीं लगता बॉलिंग कराएगा, तो यहाँ पे एंजेला मैथ्यूज है। तो इनके पास भी गई लगभग पांच बॉलर है जो आपको कंप्लीट बॉलिंग कराते हुए दिख जाएंगे, जिसमें मधुशंका, तिक्षाना, हसरंगा, नुवान तुषारा और एंजेला मैथ्यूज। तो एंजेला मैथ्यूज के हाई chance है कंप्लीट ओवर कराने के। हाँ, अगर धनंजय डी सिल्वा खेलता है तो शायद फिर दो दो ओवर मिले, दो ओवर मैथ्यूज को, दो ओवर डी सिल्वा को, ये पॉसिबिलिटी है। दैत के जो बॉलर्स बनेंगे वो है हसरंगा, यहाँ पे मधुशंका और नुवान तुषारा। अफगानिस्तान की तरफ से देखिए नवीन उल हक आपको कंप्लीट ओवर कराता हुआ दिख जाएगा। फैजल हक फारूकी के chance कम लग रहे हैं, अगर खेलता है तो ये भी चार ओवर है। ओमर जाई है, यहाँ पे क्वाइस अहमद आपको खेलता हुआ दिखेगा तो ये भी बॉलिंग कराएगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है गुलाबुद्दीन नैब और इनको शायद उतनी ज्यादा बॉलिंग ना मिले। और दैत में आएंगे यहाँ पे नवीन उल हक, फैजल हक फारूकी और करीम जन्नत। अब गाइस आज के मैच की मैं आपको फाइनल team दिखाने जा रहा हूँ, बट इस वाली team में मैं कुछ भी अपडेट करता हूँ या कोई चेंज करता हूँ तो आप टेलीग्राम पे जरूर आ जाना। डिस्क्रिप्शन में comment पे आपको लिंक है, comment में सबसे टॉप पर पिन किया हुआ लिंक है, बस वहां से क्लिक करके आप ज्वाइन कर लेना, आपको फाइनल अपडेट जरूर मिलेगा। एक बार ज्वाइन करके देखना। क्या team मैंने बनाई है देख सकते हैं। Real11 ऐप पे मेरा हाई इन्वेस्टमेंट रहेगा, अच्छी ऐप है, डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, आप जरूर डाउनलोड करना। विकेट कीपर में कुशल मेंडिस और गुरबाज, ये दोनों को मैंने रखा है। बैटिंग सेक्शन में इब्राहिम जदरान और निसांका। ऑलराउंडर्स में रखा है हसरंगा, ओमर जाई, मैथ्यूज और नबी। मैंने आपको पहले ही बोला था चारों ऑलराउंडर्स इंपॉर्टेंट बनेंगे। और बॉलिंग में रखा है तिक्षाना, नवीन उल हक और दिलशान मधुशंका। इसकी जगह मैं चाहूँ तो यहाँ पर तिक्षाना की जगह या तो नुवान तुषारा को लेके आऊंगा, एक चेंज करूंगा, और एक यहाँ पे क्वाइस अहमद को लेके आ सकता हूँ, ठीक है। कप्तान वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में अगर अच्छी चॉइस की बात करें सी और वीसी की तो हसरंगा अच्छी चॉइस है यहाँ पर आपके लिए, कुशल मेंडिस बढ़िया चॉइस है। बाकी फाइनली किसको बनाऊंगा वो टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे पता लग जाएगा।
तो SL versus AFG second T twenty match detail preview guys यहीं खत्म होता है और आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है, कौन सा बैट्समैन आज के मैच में सबसे ज्यादा रन बनाएगा? आंसर आप comment सेक्शन में जाके दे सकते हैं। comment पे आपको लिखना है SL vs AFG, जो भी आंसर है जाके दे देना और आप जरूर आंसर करिएगा। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था और आप लोगों ने हमेशा की तरह इस वीडियो को भी इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, नमस्कार।